आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपने यदि फ़्लाइट बुक कर दी है और बुकिंग के समय भी आपने सीट सेलेक्ट कर दी है तो उसके बाद में भी आप अपनी किस तरह से मनपसंद सीट को ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो में बने रहिए शुरू से लेके लास्ट तक, वीडियो की करते हैं शुरुआत। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना कोई भी एक ब्राउज़र है, वो ब्राउज़र में आपको सर्च करना है अपनी एयरलाइंस। जैसे कि मेरी एयरलाइंस इंडिगो है तो मैं यहाँ पे इंडिगो सर्च करता हूँ और ये इस तरह से ओपन हो जाएगा। इसके बाद यह थ्री लाइन पे क्लिक करके वी एंड एडिट बुकिंग पर आपको क्लिक कर देना है। देखिए जैसे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे एडिट बुकिंग के नीचे पीएनआर और उसके बाद में यहाँ पे नेम, इन दोनों में से कोई भी एक सेलेक्ट कर लेना है। जैसा कि पीएनआर या बुकिंग रेफरेंस में से कोई एक करना है, ईमेल या लास्ट नेम में से कोई भी एक आपको एंटर कर देना है। सिंपली एंटर करने के बाद गेट आइटिनरी के ऊपर आपको क्लिक करना है और इसकी डिटेल्स पूरी आ चुकी है कि इस तरह की पूरी डिटेल आपके सामने शो होगी, नेम और इसका सीट नंबर। इसके बाद यहाँ पे डिटेल, फ्लाइट डिटेल, इसके बाद जो फेयर समरी है वो सारी चीज़ यहाँ पे शो हो जाएगी। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इसकी पूरी डिटेल्स यहाँ पे शो हो गई है। अभी जो इसने सीट सेलेक्ट की हुई है ट्वेंटी वन बी, अभी मुझे ये सीट को चेंज करना है, तो किस तरह से इस सीट को बदला जा सकता है, तो वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिए। इसके लिए आपको यहाँ पे जो भी मॉडिफाई का ऑप्शन देखने को मिल रहा है यहाँ पे आपको क्लिक करना है और इसके बाद में जो सिलेक्ट सीट या सिलेक्ट चेंज सीट, यहाँ पे जो ऑप्शन आ रहा है सिलेक्ट सीट एंड चेंज, इस पे आपको क्लिक करना है। देखिए सिंपली जैसे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जो सीट का जो चार्ट है वो इस तरह से ओपन हो गया है। यहाँ पे जो फ्री वाले हैं वो फ्री का कलर दिखा रहा है और जो असाइंड किए वो असाइंड का कलर शो कर रहा है। तो सिंपली जैसे कि मेरा ये ट्वेंटी वन बी है तो यहाँ ट्वेंटी वन बी पे आप देख रहे हैं ये मैंने सीट सेलेक्ट की हुई है। अभी मुझे सीट अपने मनपसंद की दूसरी सिलेक्ट करनी है तो किस तरह से करेंगे, तो अभी मैं नीचे चला जाता हूँ। यहाँ पे ट्वेंटी एट सी दूसरी कोई सीट है जहाँ पे फ्री है, जैसे कि ब्लैंक हो रखी है, वो ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है, उसको हम सीट को सिलेक्ट नहीं कर सकते। अभी मैंने कोई दूसरी सीट पे जैसे ट्वेंटी एट सी है वो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। अभी दोबारा से सिलेक्ट कर लेते हैं, दोबारा से चेक कर लेते हैं। तो मैंने जैसे ट्वेंटी एट सी जो है यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया है और क्लिक करने के बाद simply twenty one, twenty five C पे मैंने अभी क्लिक कर दिया और यहाँ कंफर्म पे क्लिक करना है और कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। देखिए जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वी एस का जो ऑप्शन, ग्रीन ऑप्शन है वो आ चुका है और इसके बाद में आपकी जो सीट है वो चेंज हो चुकी है। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे भी आपकी जो सीट है वो चेंज हो गई है। यहाँ पे ट्वेंटी फाइव सी एशियल, तो यहाँ पे जो सारी चीज़ है वो इस तरह से शो हो गई। अभी इस तरह से आप देख सकते हैं, यदि अभी फिर भी चेंज करना है तो रीसेट चेंज करना है, अदरवाइज जो ये आपके फिनिश का ऑप्शन देखने को मिल रहा है यहाँ फिनिश के ऊपर आपको क्लिक करना है। देखिए जैसे हम फिनिश के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी जो सीट है वो न्यूज़ आपने जो सीट असाइन की है वो सीट यहाँ पे आपकी सिलेक्ट हो जाएगी। तो इस तरह से आप अपनी सीट को सेलेक्ट कर सकते हैं।